नविका जी नमस्ते। इंडिया गठबंधन में न तो फूट पड़ी है और न तो कोई इधर गिरा है न तो कोई उधर गिरा है। सब साथ हैं, सबका सम्मान हो रहा है और सबको उचित सीटें दी जा रही है। हम वो वृक्ष हैं फलदार जहां पर सत्ता का फल लग चुका है, जहां पर सत्ता आने वाली है। जिस पार्टी की सत्ता आने वाली होती है वहीं तो माथापच्ची होगी, वहीं तो खींचा रस्सी होगी। अब जो नेता प्रतिपक्ष बनने वाला है, जो विपक्ष में बैठने वाला है, वो क्या सीट मांगेगा, वो क्या सिर फुटवल करेगा? उसको दिल्ली बुलाया जाता है और कहा जाता है कि ये स्क्रिप्ट है, जैसा बोल रहा हूं वैसा पढ़ दो। एकनाथ शिंदे जी ने सुन लिया, अजीत दादा पवार ने सुन लिया, अब मुंबई आ गए हैं, जैसा बोले वैसा बता देंगे। तो उनमें और हम में बहुत बड़ा अंतर है। हमारे यहाँ संवाद है, हमारे यहाँ लोकतंत्र है, हम लोग संविधान को मानने वाले लोग हैं, इसीलिए तो एक समान सबको सीटें दी जा रही हैं। ऐसा तो नहीं है कि भैया हम डेढ़ सौ पे लड़ लेंगे और तुम अस्सी पे लड़ लेना। तो देखिए, सिर फुटव्वल वहां है। और रही बात असली नकली की, तो ये महाराष्ट्र की जनता ने तय कर चुके हैं, क्योंकि 23 नवंबर को जब नतीजे आएंगे शाम को, बहुत सारे चैनल आप भी बहुत सब लोग बताएंगे, विश्लेषण करेंगे, तब तो हम कहीं अगर गलत रहेंगे तो छुपने की भी जगह हमको नहीं मिलेगी। लेकिन अगर हम सच्चे रहेंगे और हमने कुछ काम किया है, हमने जनता का दिल जीता है, महाराष्ट्र के 13 करोड़ जनता के प्रति हम कटिबद्ध हैं, तो हमको सीटें मिलेंगी। इसके लिए हम घबरा नहीं रहे। अच्छा, हमारा नया नाम है, नया चिन्ह है, अंदाज वही पुराना है। महाराष्ट्र को इन अहंकारी और तानाशाहियों से बचाना है। तो हमारे भी नारे तैयार हैं, हमारे सारे विवरण तैयार हैं, हमारा मैनिफेस्टो तैयार है, हमारा चुनाव प्रचार शुरू है, आदित्य ठाकरे जी दौरा कर रहे हैं, सब कुछ ठीक ठाक है।
आनंद आनंद दुबे जी, आपके नारे भी तैयार हैं, आपके सिर का ताज भी तैयार है, हरियाणा में भी तैयार था, हरियाणा में भी तैयार था। क्या हुआ वो सबके सामने, हम सब मान रहे थे कि कांग्रेस जीतने वाली है, बीजेपी का चांस नहीं है, लेकिन वहां पर भी तो कुछ कुछ हो ही गया।
देखिए देखिए, हरियाणा में इंडिया गठबंधन नहीं लड़ा था, हरियाणा में कांग्रेस लड़ी थी, महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन लड़ रहा है।
लेकिन Radhika Khera जी जवाब दे रही है। राधिका जी,
जी जी, देखिए यहाँ पे एक मिनट
इंडिया गठबंधन में महाविकास आघाड़ी में राष्ट्रवादी भी है, शिवसेना भी है, कांग्रेस भी है, और भी छोटे बड़े दल हैं।
जी वेरी गुड जी अच्छा ठीक है आनंद भाई।
Radhika ji,
आनंद भाई आप कह रहे थे आप लोगों में कोई तकलीफ नहीं है, बहुत भाईचारा है, बहुत प्यार है, तो ऐसा क्यों हुआ कि संजय राउत जी ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के नेता डिसीजन लेने के लायक नहीं है, वो डिसीजन नहीं ले सकते। उसके बदले में नाना पटोले साहब ने ये कह के कहा कि Uddhav Thackeray जी को संजय राउत जी कंट्रोल करते हैं।
ऐसे नहीं कहा आपकी, नहीं नहीं,
पांच दिन पहले की बात है, पचास दिन पहले की बात नहीं है, ऑन रिकॉर्ड है, बाइट हर जगह। मैं आपके बीच में नहीं बोली आनंद भाई, देखिए आप और हम पहले से एक दूसरे को जानते हैं, कांग्रेस के जमाने से एक डिसेंसी मेंटेन रखते हैं, बीच में बोलिए मत, कंप्लीट
अब अब बताता हूं, अब बताता हूं। अरे तो आप मुझसे सवाल पूछ रही, मैं बोल रहा हूं तब तक आप
अच्छा वो
करने दीजिए,
बीच में
पूरी बात कह लें
ठीक है।
सवाल पूछिए,
फिर आप काउंटर
दूसरी बात,
जवाब तो सुनिए।
करिएगा,
अब
दूसरी बात आप कह रहे हैं
वो
जवाब नहीं सुनेंगे।
हरियाणा में, बात कंप्लीट करने दीजिए।
पूरी बात कर ले फिर आप काउंटर करिएगा, मैं समय दूंगी।
आप कह रहे हैं
जी राधिका जी आप बोले।
अब ये लोग कह रहे हैं कि हरियाणा में हमारा अलायंस नहीं था, ये लोग कह रहे हैं हरियाणा में कांग्रेस पार्टी india alliance नहीं था, तो यही तो हम कहते हैं ना जनता के सामने, ये india alliance एक ठगबंधन है। जब इनका मन होता है ये एक हो जाते हैं। दिल्ली में केजरीवाल साहब राहुल गांधी के कैंडिडेट को वोट देंगे, राहुल गांधी जी केजरीवाल साहब के कैंडिडेट को वोट देंगे, हरियाणा में एक दूसरे का सर फोड़ेंगे। अब सुनने में यह भी आ रहा है दिल्ली में एक यात्रा निकलने जा रही है जिसमें केजरीवाल को एक्सपोज किया जाएगा। जहां तक मुझे पता है आपकी india alliance के साथ ही है ना केजरीवाल, तो क्यों दिल्ली की कांग्रेस एक बड़ी यात्रा निकाल रही है और उसमें वो केजरीवाल के एक एक आ, एक एक उसके क्राइम को एक्सपोज करने वाली है, एक एक जो उन्होंने चीजें करी हैं, पैसे की लॉन्ड्रिंग करी है, उसको एक्सपोज करने वाली है। पहले आप लोग अपना घर संभालिए, इसीलिए जनता आप लोगों को बार बार करारा तमाचा देती है। हरियाणा उसका एग्जाम्पल है और मैं बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी samajwadi party को, बाबू आजमी जी को, बाबा आजमी जी को। वो बिल्कुल देखिएगा मध्य प्रदेश रिपीट होने वाला है महाराष्ट्र में। इसी तरीके से अखिलेश वकिलेश छुटमुट्टे पार्टी छुटमुट्टे भैया हुआ था और अब वही आंखें दिखाना यहां शुरू हो गया है और इन्हीं चीजों की वजह से उत्तर प्रदेश में इनको झुकना पड़ा है। और मैं बहुत जिम्मेदारी से बात कह रही हूं, ये लोग चाहे जितना भी प्रिटेंड कर ले हम लोग एक है, लेकिन अंदर से ये सब एक दूसरे को हराने में लगे हुए हैं। Uddhav Thackeray जी कोशिश करेंगे कांग्रेस की सीटें कम आए, कांग्रेस कोशिश करेगी sharad pawar जी की सीटें कम आए। क्यों? क्योंकि आखिर में अगर इनमें से बाय चांस नाविका जी अगर एक परसेंट ये लोग जीत जाते हैं तो लड़ाई होगी कि मुख्यमंत्री कौन होगा।
चलिए आपकी आपकी पांचों उंगलियां घी में सर कढ़ाई में होगा राधिका जी, लेकिन आनंद दुबे जी काउंटर 30 सेकंड देती हूं आपको।
संजय राउत जी ने कभी ये नहीं कहा कि महाराष्ट्र के कांग्रेस के नेताओं की क्षमता नहीं है। उन्होंने उस परिप्रेक्ष्य में कहा कि जब महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता ये कहने लगे कि टिकटों का बंटवारा हमारा शीर्ष नेतृत्व करेगा, ये अधिकार हमारे पास नहीं है, हमारी जो सीईसी है वो देखेगी, तब राउत साहब ने कहा कि ठीक है आप वहां बात कर लीजिए, लेकिन जल्दी बात कर लीजिए। ये हो गया पहला जवाब। दूसरा, हम इंडिया गठबंधन है देश में चुनाव लड़ने के लिए, लोकसभा अलग अलग राज्यों की अपनी अलग अलग सुविधाजनक लोग लड़ते हैं।
ना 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 ना, no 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 no, झूठ मत बोलो आनंद भाई।
किसी को लगता है वो अकेले लड़ता है, किसी को लगता है वो अकेले लड़ेगा, किसी को लगता है मिलकर लड़ेगा, वो मिलकर लड़ेगा। और तीसरी बात, और तीसरी बात नविका जी, अभी samajwadi party की बात पर ये कितना मुस्कुरा रही है राधिका जी, ये तो वही कहावत हो गई कि बगल वाले के घर के छत पर अच्छी बरसात हो रही है तो ये कह रहे हैं कि यार हमारे यहां तो सूखा पड़ा है, जाने दो, उनके यहां खूब बरसात हो रही है, उनकी छत गीली हो जाएगी। अरे ये कौन सा तर्क हुआ? samajwadi party हमारा दोस्त है, हम उसे मना लेंगे, हम उसे कितनी सीटें देंगे नहीं देंगे, हमारा आपस का भाईचारा है, इसमें आपको टपकने की कूदने की क्या आवश्यकता पड़ गई भैया?
एक्चुअली में इनकी समस्या कुछ और है आनंद
समस्या जो भी हो, मैं करण
हाँ हाँ हाँ,
मेरे अंगने में
वर्मा जी से पूछना
हम नहीं
तुम्हारा क्या काम है?
चाहती हूँ।
टपके,
और जो है नाम
एक मिनट, एक मिनट,
आपके samajwadi भाई
वाला वही तो बदनाम है।
समस्या समस्या क्या है इनकी?
ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और मीडिया से बात करी है।
करण वर्मा जी, आपको इंडिया अलायंस कहीं दिख रहा है?
जब आप अपने घर के गंदे बर्तन और कपड़े दुनिया में धोएंगे तो सब जवाब देंगे।
अभी तो अभी तो ये जो चुनाव हो रहे हैं, कभी ये कहते हैं हम इंडिया, अगर लोकसभा चुनाव तक ही था india alliance तो फिर रोज रोज india alliance क्यों? क्योंकि अगला चुनाव तो अब दो हज़ार उनतीस में होगा, तो india alliance की बात करनी बंद कर देनी चाहिए। कम से कम उत्तर प्रदेश में जो नौ बाई इलेक्शंस की सीटें हैं वहां ये तो कहा जा रहा था कि हम साथ लड़ेंगे, क्योंकि यहां तक भी कहा गया था कि साथ लड़ेंगे, फिर कहा था आप हमारे सिंबल पे लड़ लो, फिर कहा था जाओ अपना रास्ता नापो, आ, फिर उन्होंने कहा हमने तो त्याग कर दिया, और उधर अबू आजमी जी जो कह रहे हैं वो आपको मैंने सुनाई दिया है। तो करण वर्मा जी, ये जननायक कौन है, पीडीए नायक कौन है, और samajwadi party का जो आज का ट्वीट आया है कि सिर्फ अखिलेश सिर्फ अखिलेश, ये क्या दिखाता है?
Be part of the Bhajpa.
देखिए नाविका जी, आप देखिए आज आपके स्टूडियो में अजय वर्मा जी हैं, मैं उनका बड़ा सम्मान करता हूं। एक कद्दावर कांग्रेसी, आप सोचिए जरा, एक विचार करिए उस कांग्रेसी कार्यकर्ता के बारे में जो दिन रात मेहनत करते हैं सड़क पर, अपना खून पसीना आंसू सब बहाया इन लोगों ने कि हाथ बदलेगा हालात, और अब पता क्या चल रहा है कि हाथ गायब हो गया है। अब इन्हें बोलना पड़ेगा साइकिल की रफ्तार देखो। तो जरा सोचिए इनके दिल पे कितना बड़ा पत्थर आज रखकर अजय वर्मा जी ने बोला, पहाड़ जैसा पत्थर रख के बोला कि भाई सब ठीक है। आंसू आ रहे होंगे पर यह बोलना पड़ा आज। आज क्या हालत हो गई है कांग्रेस की, आप ये देखिए।
दिल में अंदर घुस रहे हो हमारे क्या?
और इसे कहते हैं विद्वेष की राजनीति नाविका जी, इसे कहते हैं विद्वेष की राजनीति। सपा ने करारा जवाब दिया कांग्रेस को। उन्होंने कहा आपने मध्य प्रदेश में हमारे साथ क्या किया, आपने हरियाणा में हमारे साथ क्या किया, ये लीजिए यूपी में, यूपी में आपका सुपड़ा ही साफ, नील बटा सन्नाटा। कहां तो राहुल गांधी जी की यहां भारत जोड़ो यात्रा भी निकली, इनके दादाजी, इनकी नानी, इनकी माताजी ये खुद यहां से चुन करके सांसद बने, आज यूपी से इनका हाथ ही गायब हो गया। और नाविका जी, ये अगर हम लोकसभा की भी बात करें, कांग्रेस ने एक बेताल का रूप निभाया है हमेशा। निन्यानवे सीट जिनकी ये बात भी करते हैं, उनमें से केवल बत्तीस सीट ये खुद से जीत के आए थे।
Radhika जी एक सेकंड, पहले भी नहीं दिया राधिका को
सड़सठ सीट ये किसी ना किसी के कंधे पे चढ़कर आए थे। और अब ये सारी छोटी पार्टियां समझ गई है कि भाई कांग्रेस जो है, प्रधानमंत्री मोदी सही कह रहे थे, ये एक पैरासाइट का काम कर रही है राजनीतिक रूप से अगर देखा जाए तो। अब सब खड़े हो गए हैं, उधर संजय राउत खड़े हो गए, उधर अबू आजमी खड़े हो गए, और अजीज साहब को तो मैं नतमस्तक होकर सलाम करता हूं। इन्होंने बोला अभी अभी कि ये तो अपना दल वाले की तरह है, बिल्कुल जैसे बीजेपी अपना दल के कर रही है, इन्होंने हल्के से चुस्की लेते हुए कांग्रेस को आज अपना दल की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया है। अजय जी को तो मुझे लगता है बड़ा गुस्सा आया होगा सुन के, भाई आप क्या अपना दल हैं, जैसे उन्होंने कह दिया अपना दल और बीजेपी, कांग्रेस भी अपना दल की तरह है। तो हल्के हल्के से प्यार भरी बातें करेंगे अजीज जी, कहेंगे अरे बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे कांग्रेसी, और हल्के से इनका सुपड़ा साफ करते जाएंगे। और वो दिन दूर नहीं जब कहें कि अखिलेश है जननायक, भाई अखिलेश ही तो मुख्यमंत्री बने, राहुल गांधी तो मुख्यमंत्री बने नहीं। सैंतीस सीटें जो अखिलेश जी लाए यूपी में, इनका तो कहना है यूपी में रथ हमने रोका है इनका। तो अब वो दिन दूर नहीं नाविका जी जब ये कहें कि राहुल गांधी स्ट्रांग कहां है कांग्रेस। भाई झारखंड मुक्ति मोर्चा के भी सेकंड है ये झारखंड में, महाराष्ट्र में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थे लोकसभा में, वहां पे भी बराबरी की कम सीटें ही पा रहे हैं ये। तो ये कांग्रेस कहां पे स्ट्रांग है, ये एक पूछने वाली बात है। यूपी में नहीं स्ट्रांग है, महाराष्ट्र में नहीं स्ट्रांग है, झारखंड में नहीं स्ट्रांग है, हरियाणा में डिब्बा गुल हो गया।
बिल्कुल बिल्कुल, और यही सवाल मैं विवेक श्रीवास्तव जी से भी पूछूंगी। विवेक श्रीवास्तव जी, अब प्रियंका गांधी वाड्रा जैसी नेता लड़ रही हैं अगर वायनाड से, तो कम से कम वहां उनके खिलाफ ना किसी को खड़ा किया जाता।
जी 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 जी।
अलायंस है ना, अलायंस है ना, संविधान बचाने की अलायंस, देश बचाने की अलायंस।
हम्म। नहीं, वो तो देखिए केरल केरल एक एक्सेप्शनल केस है।
केरल भी एक्सेप्शन है कांग्रेस के लिए, यूपी भी एक्सेप्शन हो गया, जम्मू कश्मीर भी एक्सेप्शन हो गया, महाराष्ट्र में कम पर उनको लाया जा रहा है।
नहीं देखिए केरल में तो लड़ने के बाद भी हमने 2004 में वाजपेयी को, वाजपेयी, हाँ बिल्कुल वाजपेयी को रिप्लेस किया। आप सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, कोई एक्सेप्शन नहीं है।
कितने एक्सेप्शन गिनवाएंगे भैया?
नहीं, कांग्रेस कांग्रेस एक कांग्रेस एक बड़ी नेशनल पार्टी है। कांग्रेस का हमारा ये मानना है इस देश में पिछले सत्तर सालों में इस देश के सेकुलर फैब्रिक को और सोशल फैब्रिक को संभालने में और देश को आगे बढ़ाने में कांग्रेस की एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। और जहां तक बीजेपी का सवाल है, ये कम्युनल पॉलिटिक्स और डिवाइड एंड रूल के अलावा इन्हें कुछ नहीं आता है और इनको रोकना जरूरी है, इसलिए india alliance बना है। सिर्फ इलेक्शन जीतने के लिए नहीं बना है, इस देश और संविधान को बचाना है। और यूपी के दोनों लड़कों ने खेला कर दिया है फिर से, पहले लोकसभा के समय में किया था और अब राहुल गांधी और samajwadi party के नेता akhilesh yadav ने मिलकर के फोन पे बात करी, मीटिंग्स करी, डिस्कशंस करे और म्यूचुअल रिस्पेक्ट के साथ निर्णय लिया गया।
चल गया।
अब उसको जो मर्जी रंग आपको देना है आप देते रहिए। akhilesh yadav ने कहा था कि इस समय हमें यह नहीं देखना है कि इंडिविजुअल पार्टीज कौन क्या कर रही है, यह देखना चाहिए कि ये जो बीजेपी जो को, को हटाने के लिए जीत कैसे सकते हैं, चाहे india alliance का कोई भी घटक दल जीते। और यही फीलिंग राहुल गांधी ने इसी को रेसिप्रोकेट किया और akhilesh yadav को इज्जत भी दी, रिस्पेक्ट भी दी, मिल करके उन्होंने निर्णय लिया है।
तो भैया क्या अखिलेश भैया को ये रेसिप्रोकेट नहीं करना चाहिए था महाराष्ट्र में?
इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। कांग्रेस का कैडर नहीं, नहीं सुनिए, india alliance का वो हो सकता है हो जाए, हो सकता है हो जाए आगे, भाई हो सकता है हो जाए, हो, हो जाए आगे, अभी क्या मालूम है, अभी तो बातें चल रही हैं, उनकी स्टेट लीडरशिप ने कुछ बोला है।
अबू आजमी क्या कह रहे हैं? अबू आजमी क्या कह रहे हैं? हो सकता है। चलिए चलिए अजय वर्मा जी, आपने देख लिया, कोई आपको आ, निषाद पार्टी से, कोई अपना दल से, आ, कोई राजभर जी से कंपेयर करता है आ, आप आ, आपकी कांग्रेस पार्टी को और कहता है कि ये नेशनल पार्टी यही है जो बचा रही है देश को।
और दूसरी बात और सुन लीजिए, महाराष्ट्र कोई नहीं कर रहा है, कांग्रेस एक बड़ी पार्टी है।
जम्मू कश्मीर में उमर अब्दुल्ला ठेंगा दिखा देते हैं, उत्तर प्रदेश में अखिलेश जी बन जाते हैं पीडे पीडीए के नायक, जननायक कहाँ चले गए?